नवश्कार स्वागत थे आप सभी का किसान बुलिटिन में और मैं हूँ आपके साथ पारूलियादब चलिए मैं दर डालते हैं किसान बुलिटिन में आज की बड़ी हैटलाइन्स पर उत्रप्रदेश के राज भवन में लगी सबसे बड़ी लौकी की प्रदर्शनी मुख्य मंत्री से लेकर किसानों तक हो किया आकर्शित आंदर प्रदेश में गाय की नेफस्व सुधार कर विक्सित की गई धाय फिट की गाय देती है तीन डीटर दूद गोपाल पुरुषकार प्रतियोगीता के विजिताओं को मिला पुरुषकार प्रदेश सरकार ने टूट कर दी जानकारी देखिए ग्रीन टीवी यूट्यूब पर भी बस सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन दबाएं उत्रदेश के लतनो राज भवन में चार दिवसिये 54 वी प्रादेशिक फल शाक भाजी वा पुशू प्रदशनी का आयूजन किया जा रहा है जिसमें तरहा तरहा की फल सब्सक्राइब फूलों की प्रदशनी किसानों द्वारा लगाई जा रही है इसी कड़ी में कुछ ऐसी हाइब्रिड किसमें लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित कर रही है जिनका आकार और लंबाई आमत वर्म पर मिलने वाली सब्यों से काफी अलग और ज़ादा है आपको बता दे कि इस प्रदरशणी में जहाँ 500 से जादा तरहा की रंग भीरंगी फूलों की किस्म का प्रदरशन किया गया तो वहीं 200 से जादा तरहा की सबजियों को यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है लेकिन इस सब में सबसे जादा चर्चा इस समय लौकी की हो रही है जिसकी लंबाई करीब 6 फिट है जिन में से नरेंदर शिवानी का नाम भी शामिल है इस लौकी की लंबाई 4 फिट से लेकर 7 फिट तक होती है आपको बता दे शिफ पूजन सिंग ने ऑक्सिटोसन इंजेक्शन से होने वाली लौकी के फलो में एक का एक बढ़ोत्री और उत्पादन में बढ़ोत्री के दुश्प्रवाओं को देखते हुए इस खास किस्म को विक्सित किया है इस लौकी को गुगाने वाले किसान काफी जादा उससाहित रहते हैं क्योंकि इसकी लंबाई के चलते इससे किसानों की आए में भी इजाफा हो रहा है सबसे छोटी गाई के नाम से मशूर गाई की पुंगनूर नसल किसानों के बीच काफी लोग प्रिय रही है इस बीच हाल ही में आंत्रपदेश के काकी नाड़ा के रहने वाले एक वैदे ने अपनी 14 साल की मेहनत के बाद इस गाई की नसल में सुधार किया है जिसके बाद इस गाई को विक्सित किया है जिसका आकाट समाने नसल से भी छोटा है दरसल पुक्टर राजू नाड़ी पती नाम से कोशाला का संचालन करते हैं उनके मताबिक मिनियेचर पुंग्नूर को 2019 में विक्सित किया गया है जबकि पुंगनूर करीब 112 साल पुरानी किस्म है डॉक्टर के नुसार गाय की असल पुंगनूर नसल सिर्फ वैदी काल में हुआ करती थी जिसे ब्रह्मा ब्रीट कहा जाता था मगर बदलते वक्त और जलवायू के साथ इसकी उचाई बढ़ती गई और ये तीन से पांच फिर तक जा पहुची एक जानकारी के मताबिक पूरे देश में गायो के सिर्फ 32 नसले बची है जबकि प्राचीन काल में 302 के आसपास नसले हुआ करती थी पशुपालन विभाग मद्रप्रदेश की ओर से दिवास जिले में एक फरवरी से 15 परवरी की बीच आयोजित की गई गोपाल पुरुषकार प्रतियोगिता के विजिताओ के नाम का हल ही में एलान किया गया है जिसमें पहला पुरुषकार पाने वाले पशुपालों को 51,000 रुपे का पुरुषकार मिला है वही दूसरा पुरुषकार 21,000 रुपे का जबकि तीसरा पुरुषकार 11,000 रुपे का तै किया गया था जानकारी के लिए आपको बतादे कि यह प्रतियोगिता देसी कायो के बीच सबसे अधिक दूद देने वाले कायो के लिए आयोजित की गई थी इसका उदेशे देशी गायों का सनरक्षन और उनकी स्तिती में सुधार करने के लिए किया गया था जिसके तीन विजिताओं के लिस्ट घोशित की गई है पशुपालन विभाग ने टुटकर विजिताओं के नाम बताए हैं जिसमें पहला स्थान रामचरण की गाय को मिला है दूसरे स्थान पर मोहन यादब रही तो वहीं तीसरे स्थान पर महरबान सिंकी देशी गाय रही इन सभी पशुपालों की गाये को सबसे अधिक दून देने के मामले में वीजेता चुना गया है आपको बता दें किस आयोजन में चिकिस्तको और विशेशग्यों की निगरानी के बाद उस स्वस्त पशुओं को जगा दी गई थी साथी इसमें ऐसी देशी घाये शामिल हुई थी जिनके कान में जियाई टैग लगा हो और इनका पोटल पर पंजियन हो दोस्तो यह थी वो खबरे जिने हमने आप तक विस्तार्ट से पहुंच आया लेकिन अब हम बात करेंगे कुछ ऐसी खबरों की जिनके बारे में भी आपके पास जानकारी होना जरूरी है तो चलिए फटाफट से एक में दर डालते हैं खेती के सानी और एक कृष्टी शेत्र से जुड़ी आज के छोटी बड़ी अपडेट्स पर यूपी की राज्यपाल आनंदी बिन पटेल की मौझूद्गी में बीतेर अविवार की शाम राज्यभवन में फैशन शो आयोजित हुआ प्राकरतिक रंगों में रंगे इस फैशन शो को राज्यपाल ने इनोवेटिव आईडिया का उपयूप्त उधारन बताया आपको बतादे कि राज्यभवन में आविजित हुए इस फैशन शो में फूल पत्यों से बनी ड्रेस के अलावा लखनों की विश्व प्रसिद चिकनकारी से बनी ड्रेस को कुदरत के रंगों में सजाकर रैम पर पेश किया गया था स्मार्ट वाज्च की तर्द्स पर हाल फिलहाल में किसानो के इनिये नैशनल डेरी डेवलेप्मेंट बोर्ड के अधीन काम करने वाली कंपनी IDMC ने एक काउ मॉनिटर सिस्टम के नाम से एक खास तरहा की बैल्ट को विक्सित किया है इसे गाए और भैस दोनों की गलों में पहनाती ही शरीर के तापमान से लेकर परशो के स्टैक्स और लोकीशन की जानकारी मिलने लगती है ये बैल्ट को उपलब्द होने में फिलहाल अभी 4-5 महीने का समय लग सकता है इसकी कीमत भी काफी कम रखी गई है आपको बता दे लखनों में आउजित ग्लोबल इंवेस्टर समिट में इस बैल्ट का प्रजर्शन भी किया गया होली के त्योहाट से पहले जहारखन की बुकारो जिले में बट फ्लू की आहट उचकी है रानी लक्ष्मी भाई केंद्री क्रिशी विश्वदाले जहांसी उत्रप्रदीश की प्रांगण में बुंदेल खंड में क्रिशी निर्यात एवं पोशक अनाच की संभावनाय विश्य पर 26 स्फरवरी से लेकर 27 स्फरवरी की दोरान रास्टे सरपर किशान मेला और क्रिशी प्रदर्शनी का भवे आयोजन किया जाने वाला है मेले में किसानों को पॉली हाउस उत्पादन और संचालन ड्रोन तकनीक द्वारा सुगम खेती, प्रितिम बुद्धिमता, वर्मी कंपोस्टिंग, मक्का, मुमफली, सरसो तिल, मश्रूम, ट्रैगन फ्रूट और स्ट्राबेरी उत्पादन इतियादे विश्यों पर विग्याने को द्वारा विस्तृत जानकारी दी जाएगी चत्तिसगर के मुख्यमंत्री भुपेश भगेल ने आज मुख्यमंत्री निवास कार्याले से प्रदेश के किस्तानों के खातों में गोधन नया योजना की राश्य का वित्रण किया है आपको जानकारी के ने बता दे कि उन्होंने वर्जुल कारिक्रम के माध्यम से पशुपालक ग्रामिनों, गौठानों से जुड़ी महिला समूहों और गौठान समीतियों को 8 करोड 63 लाख रुपे की राश्य ओनलाइन सारी की है इसी के साथ आज की किस्तान गुलिटिंग की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही आप मुझे तीज़े जासत और देखते रहें ग्रीन टीवी नमस्कार